जानते हैं आंतों की हेल्थ को प्राकृतिक रूप से सही कैसे करें। फ्रेंड्स, आपकी जो आंतों की हेल्थ होती है वह सभी तरह की बीमारियों से आपका बचाव करती है। आपकी आंत में जो बैक्टीरिया रहता है वह आपके डाइजेस्टिव सिस्टम का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है और इस बैक्टीरिया का आपकी ओवरऑल हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। अगर आपकी आंतों का फ्लोरा अच्छा है तो इससे आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। आंतों के फ्लोरा को हम अगर आम भाषा में कहें तो आपकी आंत के अंदर जो छोटे-छोटे बैक्टीरिया होते हैं उन सबको मिलाकर एक वातावरण बनता है जिसे गट फ्लोरा कहते हैं। अगर आपकी आंतों के बैक्टीरिया हेल्दी नहीं है, संख्या कम है, तो आपको बहुत सारी गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। इसलिए अगर आप एक अच्छी सेहत बनाना चाहते हैं, बीमारियों से बचना चाहते हैं, तो आपको अपने गट फ्लोरा को अच्छी हालत में रखना होगा, यानी आपकी आंत के अंदर जो बैक्टीरिया है उनकी सेहत का ध्यान रखना होगा। आपकी आंतों की हेल्थ अच्छी है या नहीं, इसे हम कुछ लक्षणों से जान सकते हैं। आपकी आंतों की बैक्टीरिया की संख्या कम है या बैक्टीरिया अच्छी हालत में नहीं है तो जो सबसे पहला लक्षण होता है वह है गैस और पेट का सही तरह से साफ ना होना। दूसरा, मीठा खाने का बहुत ज्यादा मन करना। अगर आपकी आंत में अच्छा बैक्टीरिया कम है और बुरा बैक्टीरिया ज्यादा है तो जो बुरा बैक्टीरिया होता है उसे शुगर की इच्छा होती है, मीठे की इच्छा होती है, तो बुरा बैक्टीरिया अगर आंत में ज्यादा है तो आपको ज्यादा मीठा खाने का मन करेगा। यह मीठा आपकी आंत में जाता है और बुरे बैक्टीरिया को फीड करता है। इससे बुरा बैक्टीरिया और बढ़ता है और अच्छा बैक्टीरिया कम होता है। तो अगर आपको मीठे की कोई क्रेविंग होती है तो मीठा खाना बंद कर दें, इससे आपका बुरा बैक्टीरिया अपने आप कम हो जाएगा। तीसरा लक्षण है बैड ब्रेथ, यानी कि अगर आपके मुंह से नॉर्मल से ज्यादा दुर्गंध आती है तो यह इस बात की निशानी है कि आपकी आंत में अच्छा बैक्टीरिया कम है। अगला लक्षण है अगर आपके आंत में अच्छा बैक्टीरिया कम होगा तो इससे कुछ बीमारियां भी आपको लगती हैं। अगर आपको ये बीमारियां हैं तो ये भी इस बात की निशानी है कि आपकी आंत में अच्छा बैक्टीरिया कम है, जैसे कि मोटापा, इम्यूनिटी कम होना, डिप्रेशन होना, डायबिटीज होना, रूमेटॉइड आर्थराइटिस होना, क्रॉनिक फटीग यानी कि थकावट की फीलिंग होना। ये सब ऐसी बीमारियां हैं जो कि अगर आपका गट बैक्टीरिया कम है, गट हेल्थ पुअर है, तो ये बीमारियां होती हैं। तो अगर आपको इनमें से कोई बीमारी है तो समझ लीजिए कि आपकी गट हेल्थ अच्छी नहीं है। इसके अलावा अगर आपको कोई मेंटल डिजीज है, जैसे आपको डिप्रेशन रहता है, तो ये भी इस बात की निशानी है कि गट बैक्टीरिया आपका अच्छा नहीं है, क्योंकि जो गट बैक्टीरिया होता है यह आपकी बॉडी में सेरोटोनिन और डोपामाइन जैसे हार्मोन्स का स्राव करने में मदद करता है। तो अगर ये बैक्टीरिया कम होगा तो आपकी बॉडी में ये जो हैप्पी हार्मोन होते हैं, जो मूड को रेगुलेट करते हैं, ये हार्मोन्स कम बनते हैं, जिसकी वजह से आपको मेंटल डिजीज होती है, जैसे डिप्रेशन वगैरह। तो अगर आपको डिप्रेशन महसूस होता है या कुछ ऐसी फीलिंग आती है तो समझिए कि आपका गट बैक्टीरिया बिगड़ा हुआ है, आपकी आंत में बैक्टीरिया सही नहीं है।
इसके अलावा अगर आपको कोई स्किन डिजीज़ है, ईचिंग होती है स्किन के ऊपर, या आपको कोई फूड इंटॉलरेंस है, किसी फूड से आपको एलर्जी होती है, तो ये भी इस बात की निशानी है कि आपका गट फ्लोरा सही नहीं है। आपकी आंत में बैक्टीरिया, जो गुड बैक्टीरिया होना चाहिए वो सही मात्रा में नहीं है। इसके अलावा अगर आपको इन्फेक्शन बार-बार हो जाता है, आपकी इम्यूनिटी कम है, तो ये भी इस बात की निशानी है कि आपका पेट सही नहीं है। आपकी आंत के अंदर गुड बैक्टीरिया कम है। इसके अलावा अगर आपके शरीर में विटामिन बी की कमी है या विटामिन डी की कमी है, तो ये भी इस बात की निशानी है कि आपकी गट हेल्थ अच्छी नहीं है, क्योंकि जो गुड बैक्टीरिया है आपके अंदर वह विटामिन बी ट्वेल्व को बनाता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है तो समझ लीजिए कि बैक्टीरिया की संख्या कम है। और ये बैक्टीरिया विटामिन डी का मेटाबॉलिज्म भी करता है, विटामिन डी को पचाता भी है। जो विटामिन डी आप फूड से खाते हैं या धूप से लेते हैं उसका मेटाबॉलिज्म यही बैक्टीरिया करता है। तो अगर विटामिन डी कम है तो चांसेस हैं कि आपकी गट हेल्थ अच्छी नहीं है। तो ये कुछ निशानियां हैं, कुछ सिम्टम्स हैं जिन्हें जिनसे आप जान सकते हैं कि आपकी गट हेल्थ अच्छी है या नहीं। तो अब बात करते हैं कि आप अपनी गट हेल्थ को अच्छी कैसे बना सकते हैं। तो इसका जवाब है कि आप अननेचुरल फूड खाना बंद कर दें और नेचुरल फूड बिना पकाए खाना शुरू कर दें। तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको नहीं खानी है? आप सभी तरह का फास्ट फूड खाना बंद कर दीजिए, रेस्टोरेंट में बनने वाला खाना खाना बंद कर दीजिए। अगर आप भोजन को ओवर कुक करके खाते हैं और ज़्यादा पकाते हैं तो ज़्यादा पकाकर खाना बंद कर दीजिए। कई बार भोजन जल जाता है, जैसे रोटी बनाते हैं, रोटी जल जाती है, पराठा जल जाता है, या कुछ लोग कोयले के ऊपर फूड को कुक करके खाते हैं, जैसे पनीर को रखकर या कोई और नॉनवेज आइटम। तो जला हुआ खाना, खाना बनाने का ऐसा तरीका है जिसमें थोड़ा सा खाना जल जाता है तो वो तरीका सही नहीं है। तो खाने को जलाकर खाना बंद कर दीजिए, तला हुआ भोजन खाना बंद कर दीजिए और ऐसा भोजन जिसे आप बिना पकाए खा सकते हैं उसे पकाकर खाना बंद कर दीजिए। तो जो भी नेचुरल चीज़ें हैं आप कच्चे खा सकते हैं उसे कच्चे खाइए। तो अब किन चीज़ों को आपको ज़्यादा खाना है? हर रोज़ आपको तीन से चार अलग-अलग तरह के सीजनल फ्रूट खाने हैं और हर रोज़ आपको दो से तीन तरह की सीजनल सब्जियां खानी हैं। हर रोज़ एक बड़ी सी प्लेट भरकर आपको सलाद खाना है। इसे आप डेली की हैबिट बनाइए। तीन से चार सीजनल फ्रूट, दो से तीन सीजनल सब्जियां और एक बड़ा बाउल भर के या बड़ी प्लेट भरकर सलाद, ये आपको हर रोज़ खाना है। और आपको साबुत अनाज खाना है, छिलका उतरा हुआ अनाज आपको नहीं खाना है। चावल आपको ब्राउन खाने हैं, सफ़ेद चावल नहीं खाने। सफ़ेद चावल में और ब्राउन चावल में क्या अंतर होता है? ब्राउन चावल के ऊपर हल्का सा छिलका लगा रहता है, इसी वजह से वो ब्राउन नजर आता है। तो इसमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा होती है और ये हमारी गट हेल्थ के लिए अच्छी होती है।
आपको एनिमल फूड नहीं खाना है, सिर्फ और सिर्फ वेजिटेरियन खाना है। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं और बोलते हैं कि हम नॉन वेज के बिना नहीं रह सकते, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 10% नॉन वेज खा लें अगर नहीं रह सकते हैं तो। अगर रह सकते हैं तो वेजिटेरियन बन जाएं। अगर आप इस तरह का डाइट प्लान फॉलो करते हैं तो तीन महीने के बाद ही आपको बहुत ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। आपका जो गट है, आपकी जो आंत है, वह बहुत ज़्यादा हेल्दी बन जाएगी। अगर मुंह से दुर्गंध आती है तो वह बंद हो जाएगी। अगर आपको हाइपर एसिडिटी है, बहुत ज़्यादा एसिड बनता है तो वह ख़त्म हो जाएगा। हार्ट बर्न ख़त्म हो जाएगा, ब्लोटिंग गैस, ये सारे सिम्टम ख़त्म हो जाएंगे। आपके जो आंतों के मूवमेंट है, जो पेट साफ होता है वह रेगुलर हो जाएगा। आपकी इम्यूनिटी इंक्रीज हो जाएगी और आपको जो बार बार इन्फेक्शन होते हैं, जो बार बार आपको बुखार होता है, गला खराब होता है, ये ठीक हो जाएंगे। आपको स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा अच्छा प्रभाव पड़ेगा, स्किन डिजीज खत्म हो जाएगी, स्किन के ऊपर एक ग्लो आएगी और आप खुद महसूस करेंगे कि तीन महीने पहले आपकी बॉडी कैसी थी और तीन महीने के बाद आपकी बॉडी कैसी है। तो फ्रेंड्स, आप ये तीन महीने का एक एक्सपेरिमेंट करके देखें, जिस तरीके से आपको डाइट बताई गई है आप खाकर देखें, फिर देखें कि आपकी बीमारियां ठीक होती हैं या नहीं। Thank you.